इनका नाम टीकमाराम है और टीकमाराम स्वाऊ पदम सिंह उप तहसील मुख्यालय पर जल विभाग में कार्यरत है। टीकमाराम के प्रयासों से आज आप ये जो विजुअल के अंदर आप ये जितने भी पौधे देख रहे हैं ये सभी टीकमाराम की ही देन है और यहाँ पर उन्होंने तकरीबन 300 से ज़्यादा पौधे लगाए हैं। टीकमाराम जलदाय विभाग में नौकरी के साथ साथ पर्यावरण प्रेमी भी है। टीकमाराम से बात करते हैं और पूरी जानकारी लेते हैं। टीकमाराम जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है चैनल के माध्यम से।
धन्यवाद सर।
क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से आपके ये जो आपकी जो बगीची है इसकी हर जगह चर्चा हो रही है, क्या कहना चाहेंगे?
अच्छा मैं इसके बारे में तो क्या जब पहली बार यहाँ ज्वाइनिंग आया उस समय तो ये मतलब पौधे थे ये छोटे मोटे पूरा गंद भरा हुआ था।
हम्म। हम्म।
तो एक साल में मैंने इनकी पूरी बाउंड्री को साफ़ किया, गंद को बाहर निकाला, सफाई की और धीरे धीरे मैंने 2012 से और 13 के बीच में मैंने 50-60 पौधे मतलब हर किस्म के फूल के फ्रूट जो भी है उनके लगवाए और उसके बाद में 50-60 पौधे मैंने नीम के लगाए जो आज डेढ़ सौ पौधे छायादार हो चुके हैं और बाकी के पौधे जो अभी मैंने डेढ़ सौ बाद में लगाए हैं तो वो छोटे पौधे हैं वो भी इसी साल बड़े हो जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो हर साल का मेरा प्रयास है इन पौधों के प्रति, ये पौधे एक धरती माँ का गहना है जो हमेशा सुंदर जहाँ भी देखे लोग तो इसकी सुंदरता पौधों की सुंदरता है।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए मैंने अपने निस्वार्थ के लिए इन मेरे ही घर के पैसों के जोधपुर से अच्छी अच्छी नर्सरियों से अच्छे से पौधे लेके मैंने यहाँ लगाया और अभी मेरा लक्ष्य है 2027 तक एक हज़ार पौधे जितने भी अच्छे से अच्छे क्वालिटी के पौधे होंगे मैं इन पौधों को यहाँ लगाऊंगा।
हम्म। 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 हम्म।
एक बहुत बड़ा हरियाली मतलब पार्क की तरफ इसको खड़ा करूँगा और इस गांव की सुंदरता को बढ़ाऊंगा और हर लोगों से मेरी अनुरोध रहेगा कि जो भी जहाँ भी अपने खेत हो खलियाना हो उसमें ज़्यादा न लगा के आठ दस पौधे लगाए तो इसकी सुंदरता है।
हम्म। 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 हम्म।
पौधों से हमें क्या क्या लाभ है, क्या क्या सुविधा है, सब वो सब जानते हैं।
हम्म। हम्म।
इनसे सर्वप्रथम तो इनकी कितना भी लोग क्रोधित होकर इनकी छाया में जब बैठ जाते हैं तो वो शांत हो जाता है।
हम्म। शांत हो जाता
इसका यही मूल कारण है। उसके बाद में इनसे हमें ऑक्सीजन मिलती है, कहीं जाना नहीं पड़ता, हॉस्पिटल नहीं जाना पड़ता है। पहले जो ये रोग आया था, प्लेग फैला हुआ था, उसके बदले कि भाई ऑक्सीजन नहीं थी, हमारे को कोई मतलब चिंता नहीं थी कि ऑक्सीजन है, हमारा तो ये सारा भगवान की देन है, इनकी ऑक्सीजन से हम तो जिंदा है।
हम्म। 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 हम्म।
और भविष्य में मैं यहाँ रहूँगा ना तो और एक हज़ार पौधे लगा के इस बाउंड्री से रिटायर होऊँगा।
हम्म। हम्म।
फिर भी मैं इसकी देख रेख बाद में भी करूँगा।
हम्म।
नहीं मैंने कोई अफसरों से कुछ लिया है, न कुछ अफसरों से कुछ कहा है।
हम्म। अच्छा।
मेरी मेहनत है, मेरे खुद के पैसों से लगाए है।
खुद के पैसों से। हम्म।
किसी को आप पूछ सकते हो, किसी को कह सकते हो, मैंने पौधे जो लगाए हैं, हर किस्म का पौधा मेरे यहाँ मिलेगा, हर किस्म का।
हम्म। हम्म। हम्म।
आगे मैं यही संदेश देना चाहता हूँ कि जो भी मेरा ये इंटरव्यू सुने तो ये लोग अपने खेत है और उस पड़ोस में पौधे लगाने से ज़िंदगी बचेगी, ऑक्सीजन मिलेगा, फूल फ्रूट मिलेगा, लकड़ियाँ मिलेगी, हर चीज़ पौधे से ही सब कुछ मिलती है, बाकी की नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
जो भी प्रकृति की देन है, जो ये बड़े हो जाते हैं तो ये वायु को खींचते हैं, वायु जल आता है, बारिश होती है और सभी इन पौधों की देन है।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरा जीवन, मेरी तमन्ना यही है कि मैं इन पौधों को बढ़ा करके
हम्म। हम्म।
ये संदेश देना चाहता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
धन्यवाद।
ये टीकमाराम जी है। आप टीकमाराम जी का समर्पण देखिए प्रकृति के प्रति, इनका प्यार देखिए पौधों के प्रति। और ये टीकमाराम जी है जो घर से एक सरकारी कर्मचारी बनने के लिए निकले थे, लेकिन बन गए पर्यावरण प्रेमी। आप सभी लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और टीकमाराम की हौसला अफजाई के लिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी आप ज़रूर करें। Thank you.